Ayushman Card बनाने का ये आखिरी मौका, नहीं तो बाद में मलते रह जाएंगे हाथ। नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। राज्य के कई लोगों ने जहां Ayushman Card बना रखा है, तो वहीं कई लोगों ने अभी तक Ayushman Card नहीं बनवाया है। तो आपको बता दें कि Ayushman Card बनवाने का भी आपके पास आखिरी मौका है और इसके बाद अब आप हाथ मलते रह जाएंगे, लेकिन आप ये कार्ड बनवा नहीं पाएंगे। दरअसल आपको बता दें कि सरकार की तरफ से लोगों को 5 लाख तक की निःशुल्क इलाज के लिए राशि प्रदान की जाती है और उसके लिए आपको Ayushman Card बनवाना पड़ता है। लेकिन अगर आपने अभी तक Ayushman Card नहीं बनवाया है तो इस वीडियो में जान लें कि आखिरकार अब अंतिम तारीख कौन सी है जिस तारीख के बाद आप Ayushman Card नहीं बनवा पाएंगे। क्या है पूरी खबर, आइए हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। bihar के लोगों को 5 लाख तक निःशुल्क चिकित्सा सुविधा कराने के लिए राज्य सरकार अपने स्तर से Ayushman Card बनवा रही है। राज्य सरकार की कोशिश है कि जितने भी राशन कार्डधारी हैं सभी का Ayushman Card बन जाए, जिसको लेकर बीते महीने राजधानी patna समेत पूरे सूबे में Ayushman Card बनाने के अभियान चलाए गए थे। वहीं आपको बता दें कि पहले भी 31 जुलाई 2024 तक अभियान चलाने की घोषणा की गई थी, जिसे बढ़ाकर 7 अगस्त कर दिया गया था, ताकि सूबे के अधिक से अधिक लोग कार्ड बनवा सकें और वो सुलभ और निःशुल्क चिकित्सा करा सके। वैसे Ayushman Card के निर्माण में सीतामढ़ी जिला अव्वल रहा है। आयुष्मान दिवस पर 3 दिवसीय Ayushman Card निर्माण को लेकर सघन अभियान चलाया जाएगा। ये डीएम रिची पांडे ने पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि पिछले महीने Ayushman Card निर्माण में बेहतर कार्य किया गया था। इसका सुखद परिणाम रहा कि सूबे में सीतामढ़ी जिला अव्वल स्थान प्राप्त किया। उन्होंने कहा कि पिछले अभियान में 5.11 लाख कार्ड बनवाए गए थे। गौरतलब है कि Ayushman Card बनवाने के लिए अगला अभियान 23 से 25 सितंबर तक चलेगा। इस संबंध में डीएम ने कहा कि Ayushman Card निर्माण अभियान में सभी विभागों को आपसी तालमेल बनाकर काम करना है, ताकि अधिक से अधिक लाभुकों का Ayushman Card बनवाया जा सके। डीएम ने कहा कि 3 दिवसीय अभियान में छूटे हुए लाभुकों का Ayushman Card बनवाया जाएगा। राशन कार्ड में जितने मेंबर हैं सभी का Ayushman Card बनेगा। पता होगा कि पिछला अभियान 18 जुलाई से 7 अगस्त तक चला था, जिसमें सीतामढ़ी जिले में सबसे अधिक Ayushman Card बनाए गए थे। उपलब्धि को 23 सितंबर आयुष्मान दिवस पर सीएस आयुष्मान भारत के जिला कार्यक्रम समन्वयक साहिब सिंह और अधिक कार्ड निर्माण करने वाले 2 ऑपरेटर धीरज कुमार और दिवाकर कुमार को ज्ञान भवन patna में पुरस्कृत भी किया जाएगा। देखिए, अगर आपने अभी तक Ayushman Card नहीं बनाया है, सरकार की इस योजना से वंचित है, तो आज से यानी कि 23 तारीख से 25 सितंबर तक Ayushman Card आप बनवा पाएंगे। हालांकि इसके बाद आप शायद ही Ayushman Card बनवा पाए। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहें News4Nation.